तो गाइस अगर आप किसी भी एनिमी को हिंदी सबटाइटल में देखना चाहते हैं तो आपको नीचे Telegram channel का लिंक मिल जाएगा, वहां पर ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर ऐसा कोई एनिमी नहीं है जो हिंदी सबटाइटल में प्रेजेंट नहीं है। वहां पर आपको प्राइवेट चैट की सुविधा भी प्रदान की जाती है। तो अगर आपको ज्वाइन करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करिए, फ़ोन नंबर से लॉगिन करके ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए एपिसोड की स्टार्टिंग करते हैं। तो एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि demon god Fengsu, demon god Agaris और डेमन गॉड वासागो तीनों डेमन गॉड ने Long Haochen को एक पगोड़ा में घेर लिया था और उस पगोड़ा में Long Haochen अपनी टेलीपोर्टेशन पावर का भी उपयोग नहीं कर पा रहा था। Long Haochen वहां इस समय डेमन गॉड फैंगशू की आभा के नीचे दबा हुआ था। Demon god Fengsu Long Haochen से बोलता है, तुम जानते हो मैं तुम्हें कब से नोटिस कर रहा हूँ, तुम जब पहली बार ओझा सिटी में मुझे देखे थे। Long Haochen शौक में कहता है, क्या उसने मुझे ओझा सिटी में नोटिस कर लिया, पर ये कैसे हो सकता है? उस समय मेरी कल्टीवेशन बस लेवल फाइव थी और लेवल फाइव पर उस समय मेरी हेवनली बॉडी भी नहीं एक्टिवेट हुई थी, ना ही मेरे पास सन ऑफ लाइट की पावर्स के बारे में कोई जानता था, तो आखिर यह मुझे नोटिस कैसे कर सकता है? तो डेमन गॉड फैंगशू कहता है, देखो अगर उस समय मेरी जांच में ऑस्ट्रिन ग्रिफ मिल गया होता तो केवल ऑस्ट्रिन ग्रिफ ही मारा जाता, लेकिन उसने तुम्हारी पावर्स का उपयोग करते हुए अपनी आभा को मुझसे छुपा लिया, जिसके कारण वह मेरी मेंटल पावर्स की जांच से बच गया और आज तुम्हें मरना पड़ा है। तुम जानते हो मैं तुम पर बहुत ही समय से नजर रख रहा हूँ। Long Haochen demon god Fengsu की बातों को सुनकर इतना काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है। डेमन गॉड फैंगशू कहता है, जब तुम मून डेमन गॉड के पैलेस में आए थे पहली बार, तभी मैं मैंने तुम्हें देख लिया था। मैंने उस समय देखा था कि तुम लड़की बने हुए थे और मैंने वहाँ पर भी तुम्हें पहचान लिया था। Long Haochen यह बातें सुनकर काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है। डेमन गॉड फैंगशू कहता है, मैं जानता हूँ तुम्हारे और यूवी यूवी के बीच में क्या रिलेशन है और तुम काबिल भी हो इसके, और तुम सोच रहे होगे कि मैं तुम्हें मारने के बाद प्रिंसेस यूवी यूवी को भी मार दूंगा, लेकिन ऐसा नहीं है, मैं प्रिंसेस यूवी यूवी को नहीं मारूंगा। वो हमारी डेमन जाति की जीनियस है और उस पर थोड़ा सा बस रास्ता भटक गई है। Long Haochen जब यह सुनता है कि demon god Fengsu princess Yuvi Yuvi को नहीं मारेगा तो Long Haochen के दिल में थोड़ी सी शांति होती है। डेमन गॉड फैंगशू बोलता है, मैंने तुम्हें तीसरी बार मायावी स्वर्ग में देखा था जब तुमने अफवाह को हराया था। मुझे उस समय विश्वास नहीं हो रहा था कि तुम्हारी कल्टीवेशन अफवाह से बहुत ही ज़्यादा कम थी, लेकिन तुमने उसे हरा दिया और मुझे अफवाहों को बचाने के लिए मायावी स्वर्ग के नियमों को तोड़कर अपनी पावर्स का उपयोग करते हुए उसे बचाने आना पड़ा। और जब मैंने ऐसा किया तो, तो मैं बहुत ही ज़्यादा घायल हो चुका था। और तुम जानते हो यह सब किसने बताया कि तुम्हारे पास टेलीपोर्टेशन पावर है, हायू है, सब मुझे अफवाहों ने बताया। अगर तुम्हारे पास ऑस्ट्रिन ग्रीफ नहीं होता तो मैं तुम्हें मारता ही नहीं। तुम तुम जानते हो इसका रीज़न? तो Long Haochen उसे बस ध्यान से ही देखा जा रहा था। डेमन गॉड फैंगशू चुप हो जाता है।
तुम जानते हो Long Haochen, मुझे डेमन गॉड वाशा गोस के साथ मिलकर यह सारे नाटक करना पड़ा कि मैं ओझा सिटी गया हूँ, लेकिन डेमन गॉड वाशा गोस ने मुझे पहले ही बता दिया। मैंने ये पवित्र युद्ध केवल मानव शक्तियों का उपभोग करने के लिए शुरू करवाया। अगर तुम एक शासक होते ना तो तुम जरूर समझ जाते। तो Long Haochen कहता है, तुम ये क्या बातें करो, तुम्हें जो करना है करो, जल्दी से हमें मारना है तो मार दो। डेमन गॉड फैंगशू अपना सर हिलाता है और एक हल्की आह भरते हुए कहता है, मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता था, लेकिन ऑस्टिन ग्रीफ की वजह से आज तुम्हें मरना ही होगा। अगर तुम मारे जाओगे तो ऑस्टिन ग्रीफ तुम्हारे ब्लड कॉन्ट्रैक्ट की वजह से मारा जाएगा। चलो मैं तुम्हारे साथियों को तुम्हारे मरने के बाद जाने दूंगा। इस बात को सुनकर वहां पर जो डेमन गॉड अगारिस होता है वह कहता है, महामहिम आप ये क्या बातें कर रहे हैं, आप जान रहे हैं ना कि इन लोग के डेमन हंट स्क्वाड में दो बंदे और हैं जिनके पास हेवनली बॉडी है। तो डेमन गॉड तुरंत अपनी आभा छोड़ता है और उसकी आभा से जो डेमन गॉड अगारिस था उसका मुंह ही बंद हो जाता है। डेमन गॉड अगारिस कहता है, महामहिम मुझे माफ कर दीजिए, मैंने आपको टोका। डेमन गॉड अगारिस ने यह सब इसलिए किया था क्योंकि वह जानता था कि जिसके पास हेवनली बॉडी होती है वह काफ़ी ज़्यादा भविष्य में पावरफुल होता है और वह उसके डेमन जाति के लिए काफ़ी बड़ी मुसीबत हो सकता है। Long Haochen भी डेमन गॉड फैंगशू की बातों को सुनकर काफ़ी ज़्यादा शौक था। डेमन गॉड फैंगशू की तरफ देखकर Long Haochen शौक में कहता है, क्या तुम सच बोले, क्या मैं मर जाऊंगा, तुम मेरे साथियों को जाने दोगे? डेमन गॉड फैंगशू कहता है, मैं अपने बोले हुए शब्दों को कभी वापस नहीं लेता, मैंने जो एक बार बोल दिया मैं वह करता हूँ। और वहाँ पर डेमन गॉड वासागोस और डेमन गॉड अगारिस डेमन गॉड के शब्दों को जानते थे। डेमन गॉड एक बार जो बोल देता था वह कर कर ही रहता था। Long Haochen तुरंत अपने साथियों की तरफ देखता है, उसके साथी तुरंत कहते हैं, Long Haochen हम आपको ऐसे मरने नहीं दे सकते, आप मरेंगे तो हम भी मरेंगे। Long Haochen उन्हें डांटते हुए कहता है, तुम ये सब क्या बोले, जब तुमने डेमन हंट स्क्वाड ज्वाइन किया था तभी से तुम्हारा जीवन मेरा नहीं बल्कि टेम्पल ऑफ अलायंस का हो गया था। तुम मेरी मौत का बदला लेना, जाओ यहाँ से बचकर कल्टीवेशन करो और अपनी पावर को बढ़ाओ और एक दिन मेरी मौत का बदला इन सारे डीमन से जरूर लेना। Long Haochen के टीम के सभी मेंबर की आंखों में आंसू आ जाते हैं और सभी लोग Long Haochen के गले लग जाते हैं और कहते हैं, Long Haochen आप ऐसे नहीं मर सकते। तो Long Haochen कहता है, जाओ यहाँ से पहले बचकर। वहाँ पर कायर तुरंत Long Haochen के गले लगकर कहती है, Long Haochen तुम ऐसे नहीं मर सकते, अगर तुम मरोगे तो मैं भी मरूंगी। और वहाँ पर कायर बहुत ही ज़्यादा रोने लगती है। Long Haochen तुरंत अपना हाथ कायर के एक गर्दन पर रखता है, तुरंत वहाँ पर उसकी नास पर मारकर उसे बेहोश कर देता है। कायर तुरंत वहीं पर बेहोश हो जाती है। Long Haochen उसके बालों को टच करते हुए कहता है, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता था लेकिन आज मुझे यहाँ पर मरना पड़।
मैंने तुम्हारी जीवन भर रक्षा करने के लिए प्रण लिया था, लेकिन मैं आज तुमसे वह प्रॉमिस तोड़ता हूँ। और जो Long Haochen होता है वो कायर को अपनी गोद में उठाता है और सीधे ले जाकर लेडी वांग युआन युआन को दे देता है और कहता है, काश ऐसा होता कि कायर फिर से सारी चीज़ों को भूल जाती और उसे कुछ भी मेरे बारे में याद नहीं रहता। और वहाँ पर जो Long Haochen होता है वह लेडी वांग युआन युआन को कायर को सौंपता है। लेडी वांग युआन युआन कायर को लेती है और Long Haochen की तरफ देखने लगती है, उसकी आंखों से भी आंसू बह रहा था। उसके बाद Long Haochen अपने सभी साथियों के गले मिलता है और उनसे आखिरी विदाई लेकर सीधे डेमन गॉड फैंगशू की तरफ चला जाता है। वह डेमन गॉड फैंगशू से कहता है, वैसे आप मेरे तो दुश्मन हैं, लेकिन मैं आपको मेरे साथियों के जान बख्शने के लिए धन्यवाद देता हूँ। और मैं एक नाइट और मैंने जीवन भर नाइट के गुण ही सीखे हैं और मैं कायरों की तरह कायरों की तरह नहीं मरना चाहता, इसीलिए मैं आपको चुनौती देता हूँ। तो डेमन गॉड फैंगशू उसकी तरफ ध्यान से देखता है। डेमन गॉड फैंगशू की आंखों में इस समय बहुत ही ज़्यादा दुख था। डेमन गॉड फैंगशू कहता है, ठीक है मैं तुम्हें यह सम्मान देता हूँ, जाओ अपना एक अटैक, सबसे पावरफुल अटैक मुझ पर करना। Long Haochen कहता है ठीक है। उसके बाद जो Long Haochen होता है वो पीछे हटता है और अपनी स्वॉर्ड ऑफ नेचर को समन कर लेता है। स्वॉर्ड ऑफ नेचर की सील को हटा देता है और तुरंत लाइट एलिमेंटल फेरी को समन कर लेता है। वैसे लाइट एलिमेंटल फेरी जब Long Haochen मरेगा तो उसका भी जीवित रहना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा, वो भी शायद मर ही जाएगी। लेकिन उसके भी चेहरे पर कोई भी डर नहीं था, वो भी अपनी पूरी पावर्स का यूज करके Long Haochen की पूरी स्पिरिचुअल एनर्जी को बढ़ाने लगती है। और Long Haochen तुरंत लाइट एलिमेंटल फेरी से कहता है, इस स्वॉर्ड की सोल बन जाओ। और जो लाइट एलिमेंटल फेरी होती है वह तुरंत स्वॉर्ड ऑफ नेचर की सोल बन जाती है। वहाँ पर बहुत ही खतरनाक एकदम स्वॉर्ड इंटेंट क्रिएट होने लगता है और चारों तरफ बहुत ही भयानक आभा फैलने लगती है। और Long Haochen तुरंत डेमन गॉड फैंगशू पर यह अटैक करता है। डेमन गॉड फैंगशू उस अटैक की तरफ देखता है और बस कुछ कहता नहीं है, अपना हाथ उठाता है और उसके अंदर से एक बीम निकलती है और सीधे Long Haochen की स्वाड से जाकर टकराती है और वहाँ पर पूरी तरह चमक ही चमक फैल जाती है। और जब चमक हटती है तो वो लोग देखते हैं कि Long Haochen के सीने में पूरा छेद हो चुका था, एक बहुत ही बड़ा गड्ढा। उसके अंदर से खून नहीं बह रहा था, लेकिन उसका दिल पूरा छेद होकर फट गया था और Long Haochen तुरंत जमीन पर गिर जाता। और तभी हमें दिखाया जाता है कायर की आंखें उस आभा से खुल जाती है और कायर की जब आंखें खुलती है तो उसे Long Haochen के साथ बिताए गए सारी यादें वापस आने लगती हैं। कायर को बचपन से लेकर एकदम Long Haochen के साथ उसके सारे बिताए पल याद आने लगते हैं। अब कायर को पूरी याददाश्त वापस आ गई थी और खैर जब थोड़ा सा साइड होती है तो वह देखती है कि डेमन गॉड के एक अटैक से Long Haochen की पूरी छाती फट चुकी है और उसके अंदर एक छेद हो चुका है और डेमन गॉड फैंगशू हंस रहा है और वहाँ पर Long Haochen उसी की तरफ देख रहा है। Long Haochen मरते मरते यह जान गया था कि कायर की याददाश्त वापस आ गई है और उसके चेहरे पर एक मुस्कान थी और तुरंत Long Haochen की आंखें बंद हो जाती हैं और जैसे ही कायर Long Haochen को उसकी छाती में छेद हुआ देखती है उसका दिल फट चुका था और तुरंत वह दौड़ते दौड़ते Long Haochen के पास जाती है और उसे पकड़कर रोने लगती है और कहती है, Long Haochen तुम तुम ऐसे मुझे छोड़कर नहीं जा सकते। और कायर जोर जोर से रोने लगती है और वहाँ पर जो लॉन्ग वह मर चुका था, उसकी आंखें भी बंद हो चुकी थी, लेकिन उसके चेहरे पर मुस्कान थी। जो कायर होती है वह कहती है, तुमने मुझसे प्रॉमिस किया था कि तुम मेरा जीवन भर रक्षा करोगे। कायर को Long Haochen के एकदम बचपन वाली पल याद आने लगते हैं कि कैसे Long Haochen ने उसकी जान बचाई थी उस डेमन से और वह अंतिम सांस तक लड़ा था। और Long Haochen को अफवाह वाली घटना भी याद आने लगती है। जब कायर की याददाश्त वापस आई थी तो पिछली घटनाएं और सारी घटनाएं जुड़कर एक नई याददाश्त बन गई थी। कायर इस समय पूरी तरह रिकवर थी, लेकिन उसके सामने Long Haochen मरा हुआ पड़ा था। कायर बहुत ही ज़्यादा रोने लगती है और उसे उठाने लगती है। Long Haochen की टीम के सारे लोग भी Long Haochen के पास पहुंचते हैं और वो लोग भी देखते हैं कि Long Haochen की छाती के अंदर छेद हो चुका है और उसका जहां दिल होता है वो पूरा ही कट चुका है, मतलब उसका दिल बचा ही नहीं है, जिसके कारण Long Haochen की सांसें बंद हो चुकी है। सारे लोग बहुत ही जोर जोर से रोने लगते हैं और इधर हमें दिखाया जाता है डेमन गॉड फैंगशू की उंगली की तरफ Long Haochen के अटैक से डेमन गॉड की फैंगशू की उंगली घायल हो चुकी थी। डेमन गॉड फैंगशू अपनी उंगली की तरफ देखता है और डेमन गॉड फैंगशू के अंदर बहुत ही ज़्यादा अजीब अजीब सी भावनाएं चल रही थी। और वहाँ पर जो डेमन गॉड अगारिस और डेमन गॉड वासागो थे वो भी डेमन गॉड फैंगशू की उंगली को देखकर काफ़ी ज़्यादा शौक थे और वो Long Haochen की पावर को कहते हैं आखिर ये कितना ज़्यादा पावरफुल था। वो लोग जानते थे कि डेमन गॉड को घायल करना नामुमकिन, अगर वो लोग दोनों मिलकर भी डेमन गॉड फैंगशू पर अटैक करें तो वो लोग डेमन गॉड फैंगशू का एक बाल भी नहीं उखाड़ सकते। डेमन गॉड फैंगशू उन्हें मच्छर की तरह मसल सकता है। तो गाइस क्या Long Haochen मर चुका है? यह सब जानने के लिए आपको नेक्स्ट एपिसोड का वेट करना पड़ेगा। Thank you, bye bye.